नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे सुदर्शन झील के विषय में। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। सुदर्शन झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था। साथ में लिखते भी जा रहे हैं, आप लोग नोट भी करते रहिएगा। निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है। और यह किस स्थान पर था? सौराष्ट्र में। यह सौराष्ट्र नामक स्थान पर था, जो कि इस समय गुजरात में है। और चंद्रगुप्त मौर्य ने स्वर्णसिक्ता और पालसी नदी के बांध पर इस झील का निर्माण करवाया था। किस नदी के? स्वर्णसिक्ता और पालसनी नदी, पालसिनी नदी के बांध पर, ठीक है। स्वर्णसिक्ता और पालसनी नदी के बांध पर इस झील का निर्माण करवाया था। तो आइए हम लोग देखते हैं इस झील से कितने लोग संबंधित हैं, कौन कौन से शासक संबंधित हैं और कौन कौन से राज्यपाल संबंधित हैं, और आपके एग्जाम में प्रश्न कैसे पूछा जाएगा उसको भी देखेंगे हम लोग। इतना नोट करिए, नोट हो गया होगा आप लोगों का। देखिए, C A R S cars, P T S C cars, P T S C, ठीक है। इसका देखिए सी से हो जाएगा आपका ऊपर के शासक हैं, ऊपर के शासक हैं और नीचे का राज्यपाल, ठीक है। सी से देखिए चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य, और ए से देखिए अशोक, आर से क्या होगा आपका रूद्रदामन, रुद्र दामन, और एस से आपका हो जाएगा स्कंदगुप्त। यहाँ तक नोट कर लीजिए आप लोग। अब हम लोग इन लोग इनके राज्यपाल के भी बारे में देख लेते हैं। पी से आपका हो जाएगा पुष्यगुप्त, टी से हो जाएगा आपका तुशाष्फ, एस से आपका हो जाएगा सुविशाख, इसको मिटा देते हैं, सुविशाख, और सी से हो जाएगा आपका चक्रपालित। ठीक है, और ये उपराज्यपाल थे, उप राज्यपाल चक्रपालित। यहाँ तक आपका नोट हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग अभी। चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यपाल कौन था? पुष्यगुप्त। अशोक का राज्यपाल कौन था? तुशाष्फ। और रूद्रदामन का राज्यपाल कौन था? सुविशाख। और स्कंदगुप्त का उपराज्यपाल कौन था इस समय? चक्रपालित। और राज्यपाल पूछेगा यहाँ पे तो आपका हो जाएगा पूर्णदत्त। ठीक है, ये पुष्यगुप्त थे जो क्या थे? वैश्य थे। और तुशाष्फ क्या था? यवन। यहाँ पे एक बार और देख लीजिए, चंद्रगुप्त मौर्य किससे संबंधित है? मौर्य वंश से। और अशोक भी किससे संबंधित है? मौर्य वंश। रूद्रदामन किस वंश से संबंधित है? शक वंश से। और स्कंदगुप्त किससे संबंधित है, किस वंश से? गुप्त वंश से। यहाँ पे लिख देते हैं हम गुप्त वंश। यहाँ तक आप लोग नोट करिए।
यहाँ तक आपका हो गया। ये रूद्रदामन जो थे वह अपने निजी कोष से सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाए थे और रूद्रदामन ने ही यहाँ लिख देते हैं, इसको मिटाते हैं तब तक आप लोग नोट कर लीजिए। रूद्रदामन ने क्या किया था? गिरनार अभिलेख लिखवाया था। गिरनार अभिलेख किसने लिखवाया था? रूद्रदामन ने। रूद्रदामन, इन्होंने गिरनार अभिलेख लिखवाया था और जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य और इनके पौत्र अशोक का भी नाम उत्कीर्ण करवाया था। और स्कंदगुप्त ने भी क्या लिखवाया था? गिरनार अभिलेख। स्कंदगुप्त ने भी गिरनार अभिलेख लिखवाया था। ठीक है, आप लोग ये भी याद करते रहिएगा। जो रूद्रदामन ने गिरनार अभिलेख लिखवाया था वो किस भाषा में था? संस्कृत भाषा में। यहाँ पे लिख देते हैं संस्कृत भाषा में। और रूद्रदामन ने एक, एक और अभिलेख लिखवाया, जूनागढ़ अभिलेख। जूनागढ़ अभिलेख ये भी संस्कृत भाषा में था, संस्कृत भाषा। यहाँ तक आप लोग नोट करिए। ठीक है, तो इस टॉपिक से प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, हम लोग उसको भी देख लेते हैं। यहाँ तक आप लोग नोट कर लिए होंगे, तो हम लोग उस प्रश्न को देखेंगे हम लोग पार्ट टू में। तब तक के लिए thank you.